साथियों, O Level के result आ गए हैं, लेकिन कुछ लोगों का कंप्लीट result शो नहीं हो रहा है। कहने का मीन्स ये है कि उन्होंने जितने पेपर दिए थे उनमें से कुछ का शो हो रहा है और कुछ का शो नहीं हो रहा है। फॉर एग्जांपल, आपने M one, M two, M three और एम फोर, एग्जाम्पल के तौर पर आपने इन चार पेपर्स का, इन चार बुक का पेपर दिया था। तो ऐसे में मान लीजिए आपका सिर्फ और सिर्फ एम थ्री और एम फोर का result शो हो रहा है और इन दोनों का नहीं शो हो रहा है, तो इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न बिल्कुल सिंपल सा है। फॉर एग्जांपल, आपने मान लीजिए जुलाई 2020 में एग्ज़ाम देने के लिए एम वन और एम टू का पेपर लॉक किया था एग्जाम्पल के तौर पर। चूँकि एग्ज़ाम जुलाई 2020 में नहीं हो पाए थे, वो पोस्टपोन हो गए थे जनवरी 21 में। तो ऐसे में NIELIT ने आपको दोबारा से कहा था कि अगर आप लोग चाहें तो आप एक्स्ट्रा पेपर लॉक कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल, आपने पहले एम वन और एम टू का पेपर लॉक किया था जुलाई 20 के लिए और आपने उसके बाद दोबारा से एम थ्री और एम फोर भी लॉक कर दिया। जब आप लोग result चेक करते हैं तो वो वहाँ पर आप लोगों को एम थ्री और एम फोर का शो होता है, एम वन और एम टू का शो नहीं हो रहा है। तो इसका सिंपल सा कारण है कि आप लोगों को result दो बार देखना पड़ेगा। कैसे? तो सबसे पहले आपको जाना है व्यू result पे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद मिलेगा ऑप्शन O Level का, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सेलेक्ट वन में सबसे पहले आपको यहाँ पर 2020 सेलेक्ट करना है। देन इसके बाद यहाँ पर जो आपकी डिटेल्स हैं लाइक Roll Number एंड इसके बाद Date of Birth, वो आपको यहाँ पर फिल करनी करनी होगी। तो कहने का मीन्स ये है कि एक बार आपको 2020 जुलाई 2020 इससे लॉगिन करना है, चेक करना है, और एक बार 2021 और जनवरी 21 से जाकर result चेक करना है, तो जो आपका result है कंप्लीट तरीके से शो हो जाएगा। सो गाइस, अगर आप लोग चाहें तो आप हमारे through M two R four, M three R four जो कि O Level का ओल्ड सिलेबस था, और साथ ही M two R five, M three R five में से complete classes, complete P D F notes के लिए आप हमारे WhatsApp number seven six zero seven four one double eight one seven पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि अगर आपने कम से कम दो पेपर पास कर लिए हैं तो आप प्रोजेक्ट सबमिट कर सकते हैं। उसके लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लीजिए, तो मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दूंगा। ओके, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you friends.